सप्ताह तीन, बेसिक फिटिंग, भाग तीन। रेती और उसके भाग। फाइलिंग एक कार्य से रेती के द्वारा बेकार धातु हटाने की एक पद्धति है। रेत एक कटिंग टूल का कार्य करती है। रेतियाँ कई आकारों तथा मापों में उपलब्ध है। रेती के भाग। रेती के प्रकार। विभिन्न रूपरेखाओं को रेतने एवं प्रकृष्ट करने के लिए अलग अलग आकार की रेतियों का प्रयोग किया जाता है। विभिन्न आकारों की सामान्य रेतियाँ। समतल रेती, दस्ती रेती, वर्ग रेती, गोल रेती, अर्धगोला रेती, त्रिकोण रेती, हाफ एज रेती। समतल रेती, इनका अनुप्रस्थ काट आयताकार होता है। इसकी दो तिहाई लंबाई तक चौड़ाई के कोरस समानांतर होते हैं तथा इसके आगे नोक की ओर टेपरित हो जाते हैं। फलक पर दोहरा कट तथा कोर पर एक तत्र कट होता है। इसका इस्तेमाल सामान्य कार्यों के लिए किया जाता है। ये बाह्य एवं आंतरिक सतहों को रेतने एवं प्रकृष्ट करने के लिए उपयोगी हैं। दस्ती रेती, चौड़ाई में कोर पूरी लंबाई तक समानांतर होते हैं। फलकों पर दोहरा कट होता है। एक कोर पर एकरा कट तथा दूसरे सुरक्षित होने के कारण इसका प्रयोग पहले से प्रकृष्ट कही गई सतह से कोण वाली सतहों को रेतने के लिए किया जा सकता है। वर्ग रेती, इसकी अनुप्रस्थ काट वर्गाकार होती है। इसका इस्तेमाल वर्गाकार छिद्र, आंतरिक वर्गाकार कोने, आयताकार छेद, चाबी घाट तथा स्पाइनलेस रेतने के लिए किया जाता है। गोल रेती, गोल रेती की अनुप्रस्थ काट वृत्ताकार होती है। इसका प्रयोग वृत्ताकार छिद्रों को बड़ा करने एवं फ्लैट रूपरेखाओं को रेतने में किया जाता है।
अर्धगोल रेती। अर्धगोल रेती का आकार किसी वृत्त के खंड की तरह होता है। आंतरिक वर्गाकार सतहों को रेतने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। त्रिभुजाकार रेती। इसका अनुप्रस्थ काट त्रिभुजाकार होता है। कानों और 60 डिग्री से अधिक कोण को रेतने में इसका इस्तेमाल किया जाता है। कोणों का माप। किसी कोण की इकाई कोण मान के लिए पूरे वृत्त को 360 डिग्री समान भाग में विभाजित कर दिया जाता है। प्रत्येक भाग को अंश कहते हैं। अर्धवृत्त में 180 डिग्री होती है। कोण मापन यंत्र। कोण की जाँच करने वाले सर्वसाधारण यंत्र निम्नलिखित हैं। वेवल तथा वेवल गेज। सार्वभौमिक वेवल गेज। वेवल चंदा। वेवल गेज। वेवल गेज सीधे किसी कोण को नहीं माप सकता, इसीलिए यह अप्रत्यक्ष कोण मापन यंत्र है। इसमें कोणों को सेट कर लिया जाता है और फिर इसे वेवल चांदे द्वारा मापा जाता है। सार्वभौमिक वेवल गेज। सार्वभौमिक वेवल गेज में एक अतिरिक्त ब्लेड होता है। यह अन्य कोणों को मापने में सहायता करता है, जिन्हें साधारण वेवल गेज से मापा नहीं जा सकता। वेवल चंदा। वेवल चंदा कोण मापन का प्रत्यक्ष यंत्र है तथा इसमें ज़ीरो डिग्री से 180 डिग्री के अंश बने होते हैं। इस यंत्र का इस्तेमाल करते हुए एक डिग्री परिशुद्धता के साथ कोण मापे जा सकते हैं। मापने के मानक। इकाई। एक इकाई एक प्रकार की मानक तथा स्थिर मात्रा को मापने के लिए उसी प्रकार की अन्य मात्रा के द्वारा परिभाषित किया जाता है। मौलिक इकाई। बुनियादी मात्रा की इकाई लंबाई, द्रव तथा समय है। व्युत्पन्न इकाई। इकाइयों जो कि बुनियादी इकाई में से निकाली जाती है तथा मौलिक इकाइयों से स्थिर संबंध रखती है। उदाहरण, क्षेत्रफल, आयतन, दबाव, बल इत्यादि। उदाहरण, क्षेत्र, आयतन, दबाव, बल आदि। अब हम भाग तीन के अंत में आते हैं। सप्ताह चार में एक नए विषय के साथ फिर मिलेंगे।